सभी को हार्दिक नमस्कार। पिछली क्लास में हमने सारणिकों के अनुप्रयोग की बात शुरू की थी और आपको याद होगा हमने उस श्रृंखला में तीन अनुप्रयोग पढ़ लिए थे। आपको नाम याद होंगे ना? पहला था त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना, दूसरा था तीन बिंदुओं की संरेखीयता और तीसरा था दो बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा की इक्वेशंस को ज्ञात करना। ये आपने तीन अनुप्रयोग पढ़े हैं। अब उसी श्रृंखला में हम बात करने वाले हैं चौथे अनुप्रयोग की, और चौथा और अंतिम यही है इसका, जो आप देख रहे हैं हेडिंग के रूप में, रैखिक समीकरण निकाय का हल ज्ञात करना। ये इस अनुप्रयोग में चौथा पॉइंट होगा और इस चौथे पॉइंट में हम दो तरीके सीखेंगे। एक तो है इसमें क्रेमर का नियम और एक है अवयव सिद्धांत। तो दोनों तरीकों के अंतर्गत ये चौथा पॉइंट पूरा होगा। इसके साथ ही ये चैप्टर 5.2 पूरा हो जाएगा और ये प्रश्नावली पाँच भी पूरी हो जाएगी। ये इसका अंतिम थ्योरी का पार्ट है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं इसकी हम। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक शब्द है रैखिक समीकरण निकाय। पहले इसमें एक शब्द है रैखिक, लीनियर। इसका मतलब क्या होता है? आप रैखिक मतलब रेखा से संबंधित है ना, रेखा से कोई संबंधित होना चाहिए, इसका मतलब रैखिक का मतलब ये हो सकता है। आगे समीकरण निकाय। समीकरण निकाय का मतलब ये होता है कि दो या दो से अधिक समीकरणों का ऐसा पुंज जो परस्पर आपस में एक दूसरे को संतुष्ट करे, उसको बोलते हैं समीकरण का निकाय, है ना। तो यहाँ पर ये समीकरण निकाय कौन सा है? रैखिक है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर समीकरणें जो भी होंगी वे रेखाओं की होंगी, वे वक्रों की नहीं हो सकती है, वृत्तों की नहीं हो सकती है, परवलयों की नहीं होगी, वो केवल रेखाओं की ही होंगी। इसमें खास बात यह है कि यहाँ पर हम केवल रेखाओं का हल सीखेंगे, वक्रों का हल नहीं सीखेंगे, ठीक है। और अगर आपको पता हो तो अगर समीकरणें रेखाओं की हैं तो उनके हल दो प्रकार के आ सकते हैं। या तो उनका हल होगा अद्वितीय, मतलब कि एक हल आएगा उसमें एक हल में ही सारी सारी बातें समझ में आ जाएंगी, और या उसके अनंत हल होंगे। ऐसा इम्पॉसिबल है कि पांच हल आ जाएं, छह हल आ जाएं, ऐसा नहीं होता है। रेखाओं में नहीं होता, वक्रों में तो होता है ऐसा, पर रेखाओं में नहीं होता है। वैसे भी सीधी सी बात है, अगर कोई समीकरण में x की घात एक है तो उसमें x का मान केवल एक आएगा। X की घात मान लो पाँच, तो उसमें x के मान पाँच आएंगे। ये आप जानते सिद्धांत होता है, अधिकतम पाँच मान आ सकते हैं घात पाँच होने पर। अब आप देख लो भाई, हर समीकरण में x की, y की, z की तीनों की घात एक है, इकाई है। इसका मतलब इन तीनों का जो हल होगा वो हमेशा या तो एक होगा और या कई बार अनंत हो सकता है। कैसे, एक बार देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर तो तीन रेखाएं हैं, मैं केवल पहले दो की बात कर लूँ। मान लीजिए हमारे पास में दो रेखाएं L1 और L2 हैं, और मान लीजिए रेखा L1 जो है वो इस प्रकार से ज्यामितीय विस्तृति में स्थित है, और रेखा L2 जो है मान लीजिए ऐसे, अब आपसे पूछा जाए कि L1 और L2 रेखाओं का हल बताओ, अगर आपके पास मान लो इसकी इक्वेशन दे रखी होती तो उनका हल पूछा जाता। तो हल क्या है वास्तव में? ज्यामितीय रूप में हल वह बिंदु है कार्तीय तल का जिस बिंदु पर वे रेखाएं परस्पर एक दूसरे को काट जाती हैं, है ना, मतलब आपस में संतुष्ट करती हैं वो। तो अगर मैं L2 को पीछे बढ़ाऊं तो यहाँ पर मान लो बिंदु P पर काट रही है, और मान लीजिए बिंदु P के पॉइंट्स हैं अल्फा कोमा बीटा, तो हर विद्यार्थी समझ जाएगा कि यहाँ पर अल्फा बीटा जो है वो रेखा L1 और L2 का हल कहलाएगा। ये हल का मतलब यह होता है कि उसको संतुष्ट करने वाला बिंदु, और अगर रेखाएं दो हैं तो दोनों को परस्पर संतुष्ट करे वह बिंदु तो वही होगा जहां पर रेखाएं दोनों मिलेंगी। जैसे मान लो मैं इस बिंदु की बात करूं, मान लीजिए बिंदु P1 है ये। अब बिंदु P1 रेखा L1 को संतुष्ट तो कर रहा है, इसके ऊपर स्थित होगा संतुष्ट तो, लेकिन रेखा L2 को संतुष्ट नहीं कर रहा है। यहाँ पर मान लीजिए बिंदु P2 है तो P2 रेखा L2 पर स्थित है, इसलिए L2 को संतुष्ट करेगा पर L1 को नहीं करेगा। हल वास्तव में वह बिंदु है या वह एक कार्तीय तल का मान है, वह लोकेशन है जो उन दोनों रेखाओं को या उन दोनों रेखाओं की समीकरणों को संतुष्ट करता हो, और वो आप जानते हैं कटान बिंदु होता है। अगर आप देखें तो कटान बिंदु जो है ना, ये, ये कटान बिंदु L1 और L2 दोनों पर स्थित है, इसलिए दोनों को संतुष्ट कर रहा है। इसलिए कह सकते हैं कि यहाँ पर अल्फा बीटा इस इन दोनों रेखाओं की समीकरण निकाय का हल होगा। समीकरण निकाय का, एक का नहीं, निकाय मतलब दोनों का एक साथ हल होगा, ठीक है। अब ये एक है, देख लो, बोले बिंदु एक, इसमें दो बिंदु थोड़ी आ रहे हैं, दो पॉइंट जरूर पर है बिंदु एक ही। कहने का मतलब यहाँ पर केवल एक हल आया, अद्वितीय हल आया है। अगर यही रेखाएं L1 और L2 ऐसी होती, जरा कल्पना कीजिए, मान लीजिए रेखा L1 जो है और L2 जो है ये परस्पर आप आपस में जो है समांतर दे दी जाए आपको मान लो, तो अगर रेखाएं परस्पर समांतर है तो आपस में कभी काटेंगी भी नहीं, और जब काटेंगी नहीं तो इसका हल आएगा ही नहीं, इसलिए कह सकते हैं यहाँ पर हल होता ही नहीं है, ठीक है। और तीसरी कंडीशन ये होती है कि यदि मैं ऐसा कहूँ कि रेखा L1 ये है और रेखा L2 इसके ऊपर ही आ गई, मान लो L1 और L2 को मैंने एकदम ओवरलैप कर दिया, एक के ऊपर इसको दूसरे को बना दिया है। यदि रेखा L1 और L2 दोनों एक के ऊपर एक आ गई तो कह सकते हैं कि ये दोनों रेखाएं आपस में कहाँ कहाँ पर एक दूसरे काट रही हैं। आपस में आप जानते हैं कि यहाँ पर भी ये काट रही है परस्पर, ये दोनों एक जगह आ गई ना, ये यहाँ पर भी काट रही है, यहाँ पर भी काट रही है, और ये रेखा नहीं है क्या? तो रेखा का आप जानते हैं विस्तार अनंत होता है, इसलिए कह सकते हैं यहाँ पर अनंत बिंदु पर काटेंगी। तो इस कंडीशन में इसके अनंत हल आ सकते हैं, या तो हल आएगा ही नहीं, समांतर रेखाओं में हल आता नहीं है, या हल अद्वितीय आएगा जब रेखाएं आपस में ऐसे काट रही हो।
और या अनंत हल आएंगे। जब आपस में दोनों रेखाएं एक ही हो जाती हों तो अनंत हल आएंगे, सीधी सी बात। ऐसा नहीं होगा कि हल दो आ जाएं, हल पाँच आ जाएं, सात, क्योंकि आप जानते हैं कि यहाँ पर एक सिद्धांत और भी काम कर रहा है कि रेखा की इक्वेशन में चरों की घात हमेशा अधिकतम एक होती है और उस कंडीशंस में उनका मान केवल एक आ सकता है अधिकतम, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर इस सिद्धांत को अच्छे से सीखने वाले हैं कि अगर समीकरण निकाय रैखिक दिया गया हो तो उसका हल कैसे निकाला जाए। और आप पहले तैयार हो जाइएगा, हल दो प्रकार के आएंगे, या तो अनंत और या अद्वितीय, और या आएगा ही नहीं, ठीक है। चलिए अब हम अपने सिलेबस के हिसाब से इसकी थोड़ी बहुत चर्चा शुरू करते हैं। इन दोनों सिद्धांतों को थोड़ा बहुत पहले इसका जो मूल काम पहले देख लेते हैं, बाद में इसके सिद्धांत की बात हम करेंगे। जैसे आप देख रहे हैं कि ये एक तीन चरों का और तीन समीकरणों का एक समीकरण निकाय आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना, जहाँ पर आप सब जानते हैं कि ये ए वन, बी वन और ये सी थ्री तक ये सभी है ना, इन सबको बोलते हैं चरों के गुणांक, क्योंकि चर के गुणा में आ रहे हैं ये, ठीक है ना। और एक्स वाई जेड को बोलते हैं चर, और बराबर में जो आपको दिख रहा है D one, D two, D three, इनको बोलते हैं मूल्य सदिश या मूल्यमान कह दो, एक ही बात है, ठीक है ना। अब यदि ये मूल्यमान, ये जो D one, D two, D three मूल्यमान है, इस, इस इन मूल्यमानों के मान के आधार पर इसको दो प्रकार में बांटा गया है। कैसे, एक बार देखें। यदि ये सभी मूल्यमान D one, D two, D three zero हो, यदि इन तीनों का मान जीरो हो, मान लीजिए इक्वेशंस यहाँ पर कुछ भी था, पाँच एक्स सात वाई माइनस तीन जेड जो भी था, लेकिन तीनों में ही इक्वल में जीरो दे दिया गया हो, ऐसा हो सकता है। और या हो सकता है कि डी वन है ना, डी टू, डी थ्री में से कम से कम कोई एक, ये जानकारी है केवल, है ना, कम से कम कोई एक अशून्य हो, कम से कम कोई एक अशून्य हो, मतलब कि कम से कम कोई एक ऐसा है जो जीरो नहीं है। हो सकता है कि दो जीरो हो, लेकिन कम से कम कोई एक जीरो ना हो, बस ये इसमें दो कंडीशन बनाई गई हैं। और इन कंडीशन को बनाने का कारण ये है कि इनको एक नाम दिया गया है। यदि ये सब जीरो हो तो उसको बोलते हैं, एक नाम है इसका, इसको बोलते हैं समघाती समीकरण निकाय, है ना, इसका नाम दिया गया है समघाती या समघात बोल दो भले समीकरण निकाय। इंग्लिश में कहें तो homogeneous, homogeneous linear differential linear equations ऐसा कह सकते हैं हम, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में ये है दूसरी कंडीशन। इसमें आप देख रहे हैं कि D one, D two, D three जो हैं, इनमें से कम से कम कोई एक नॉन जीरो है। मान लीजिए ये मान लो माइनस तीन था और बाकी दोनों जीरो थे, ऐसा हो सकता है। और हो सकता है कि कम से कम नहीं, तीनों ही नॉन जीरो, ऐसा भी हो सकता है। मतलब कम से कम कोई एक जीरो ना हो बस, बाकी दो जीरो ना हो, ऐसा हो सकता है। क्या पता तीनों ही जीरो नहीं हो, ऐसा भी हो सकता है। कम से कम की बात है यहाँ पर तो, ठीक है ना। यदि ऐसा है तो इसको बोलते हैं विषमघाती, विषमघाती समीकरण निकाय, है ना, इसका एक नाम दिया गया है विषमघाती समीकरण निकाय। और इन दोनों का अलग-अलग अध्ययन अलग-अलग रूप में पढ़ाया जाता है। देखो, आपके बारहवीं क्लास के सिलेबस में इसका अध्ययन किया जाएगा। ट्वेल्थ क्लास के अंतर्गत जो आपके इसमें पूरा अध्ययन है पाँच पॉइंट दो प्रश्नावली में, उसमें केवल विषमघाती समीकरण का अध्ययन होगा, इसका नहीं होगा। इसका अध्ययन आप पढ़ने वाले हैं आगे बीएससी फ़र्स्ट ईयर में। आप देखने वाला कि बीएससी फ़र्स्ट ईयर में जो है इसका पूरा अध्ययन है, उसमें बाकायदा पूरा एक चैप्टर बना रखा है इसका पूरा अलग से ही, है ना। तो हम केवल इसी पर केंद्रित होंगे। अगर इक्वल में सब जीरो हो तो इस प्रकार का हल आप बारहवीं क्लास में एक भी सवाल ऐसा नहीं देखने वाले हैं। सब सवाल ऐसे होंगे जहां पर इक्वल में कम से कम कोई एक नॉन जीरो हो, ठीक है ना। और इसमें इजी पड़ता है यही, इसके लिए बहुत मुश्किल काम करने पड़ते हैं, वो यहाँ पर नहीं, आपके लिए केवल ये एक ही होगा, विषमघाती समीकरण निकाय, ठीक है। तो इसको लिख लिया होगा आपने। अब आगे बात करें हम, चलिए अब हम शुरुआत करते हैं आगे विषमघाती समीकरण निकाय को हल करने के तरीकों की। उसमें तरीकों में पहले कह दूं आपको, शुरुआत करेंगे अपने पहले तरीके से, जिसका नाम है क्रेमर नियम, ठीक है ना। तो हल करने के तरीकों में एक नंबर है क्रेमर नियम। आप इसको पहले अच्छे से देख लो, क्रेमर नियम। और कई बार इसको बोलते हैं सारणिकों के प्रयोग द्वारा, सारणिकों के प्रयोग द्वारा हल ज्ञात करना, सारणिकों के प्रयोग द्वारा हल। ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि आगे जो आव्यूह सिद्धांत है ना, उसमें प्रयोग होगा आव्यूहों का, इसलिए इसका एक अलग नाम दिया गया है, सारणिकों के यूज से इसका हल ज्ञात करना। अच्छा, अब देखिए, अब क्रेमर नियम में हम इस क्रेमर नियम को दो भाग में तोड़ के पढ़ेंगे। हालांकि पढ़ने वाला विद्यार्थी एक में समझ जाएगा पूरा काम, लेकिन हम इसको दो भाग में तोड़ के पढ़ने वाले हैं अच्छे से ही, ठीक है, ताकि आप दोनों को अलग अलग देख लें। अब दो भाग कौन से हैं? अगर आपके सिलेबस की बात करूँ तो आपके सिलेबस में केवल दो प्रकार के सवाल हैं हल निकालने के, या तो चर दो आएंगे तो इक्वेशंस दो होंगी, और या चर तीन इक्वेशंस तीन होंगी। चौथा कोई मतलब इक्वेशन चार हो ऐसा नहीं आपके, और इक्वेशन एक तो होती नहीं कभी भी, भाई समीकरण निकाय नहीं, निकाय का मतलब कम से कम दो तो आएंगे इक्वेशंस। तो इसमें क्या कंडीशन बन गई, या तो दो चर होंगे और या तीन चर होंगे। तो आपके क्रेमर नियम के अंतर्गत मैं इसको दो भाग में तोड़ रहा हूं। यदि दो चर हो तो क्या करते हैं और तीन चर तो क्या करते हैं। चार चर की एक चर की बात नहीं की जाएगी, इसमें केवल दो ही टाइप के सवाल हैं, ठीक है। चलिए हम इस क्रेमर नियम में एक नंबर बनाते हैं, इस क्रेमर नियम का एक नंबर पार्ट बनाते हैं। फर्स्ट पार्ट जो है वो मैं लिख रहा हूं, जब दो चर दिए हो, मतलब कि समीकरण निकाय ऐसा है जिसमें दो चर हैं केवल, ठीक है ना। चलो देखते हैं इसमें क्या करते हैं। देखिएगा, पहले तो मान लीजिए, माना समीकरण निकाय, अगर आपको समीकरण निकाय मान लो, कहे कि माना, इसको मान लेते हैं, तो मान लो मैं इसको ऐसे मान रहा हूँ, इक्वेशंस का जो निकाय वो ये है, ए वन एक्स फिर बी वन वाई इक्वल में मान लीजिए सी वन, चर दो ही तो हैं इसमें, तीन थोड़ी होंगे। इसी प्रकार आगे मान लीजिए ए टू एक्स, ठीक है ना, B two Y equals to C two, ये इक्वेशन नंबर एक मान लो, इक्वेशन नंबर दो मान लो। अब आप देख पा रहे हैं कि इसमें दो चर हैं तो दो इक्वेशंस भी आएंगी, समीकरण का संगत होगा पक्का ये, ठीक है ना। अब इसका हल कैसे निकालें, देखिए, तब इसका हल मैं इसको संक्षेप में लिखवा रहा हूँ, काफ़ी कुछ बातें आप खुद समझ लें अच्छे से। तब इसका जो हल है वो सीधा पहले सुन लो क्या होता है डायरेक्टली। तब इसका हल, हल का मतलब चरों के मान, और यहाँ पर चर दो नहीं है क्या, एक्स और वाई, तो इनके मान। तो इसका जो हल होता है ना वो ये होता है भाई। अब इसके हल में x जो है, x इसका मान होगा डेल्टा वन बट्टे डेल्टा, ये x का मान होता है, ठीक है। इसी प्रकार से जो y है ना, y इसका मान होता है डेल्टा टू बट्टे में डेल्टा। अब यहाँ पर प्रश्न उठा कि डेल्टा, डेल्टा वन और डेल्टा टू ये तीन क्या आ गए, तो इनको पहले सुन लो क्या है। जहां आप देखेंगे इसमें जहां पर जो डेल्टा है ना, डेल्टा, ये डेल्टा होता है चरों के गुणांकों का मैट्रिक्स, सॉरी सारणिक। डेल्टा होता है चरों के गुणांकों का सारणिक। तो इसमें देखो चर कौन है, एक्स वाई है, इनके मल्टीपल्स देख लो आप। तो मल्टीपल पहले क्या बना, ए वन बी वन, फिर ए टू बी टू। तो डेल्टा होता है चरों के गुणांकों का सारणिक, A one B one A two B two. इसको एज it is यहाँ पर बस रिप्लेस करना और कुछ नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद में आगे डेल्टा वन और डेल्टा टू क्या है देखेंगे आगे। तथा ये जो डेल्टा वन होता है ना, डेल्टा वन क्या होता है वास्तव में, इसमें एक ट्रिक सुन लो इसको बनाने की। डेल्टा जो है ना, डेल्टा, इस डेल्टा, डेल्टा से आपको डेल्टा वन बनाना है, लेकिन डेल्टा के पैर में आप वन देख रहे हैं, इस वन को आप यूं देखो कि आप डेल्टा में जो फर्स्ट, मतलब फर्स्ट वाला जो स्तंभ है ना, ये पहला स्तंभ जो है, इस पहले स्तंभ को समीकरण निकाय के मूल्य सदिश से रिप्लेस करना है बस। डेल्टा के डेल्टा वन के लिए इस डेल्टा के ही फर्स्ट कॉलम को मूल्य सदिश से रिप्लेस करना और कुछ नहीं करना है। तो आप देखें वन के कारण क्या किया आपने, फर्स्ट कॉलम को ही सी वन सी टू से रिप्लेस किया है, तो फर्स्ट कॉलम आ गया सी वन सी टू, ठीक है ना। और बाकी सब डेल्टा वाले होगा, तो बाकी डेल्टा में क्या बच गया, दूसरा स्तंभ बच गया, वो है बी वन बी टू, तो वो सेम पड़ा ही है बी वन बी टू, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में लिखते हैं डेल्टा टू। अब ये खुद आप जान गए क्या लिखना चाहिए इसमें। टू का मतलब सेकंड कॉलम को रिप्लेस करना है मूल्य सदिश से, और फर्स्ट कॉलम सेम लिख दो डेल्टा वाला ही, है ना, भाई बनेगा डेल्टा से ही है। तो डेल्टा का फर्स्ट कॉलम अनचेंज है ए वन ए टू, लेकिन सेकंड कॉलम बनाओ सी वन सी टू, ना कि बी वन बी टू, ये बनेगा अब नया मूल्य सदिश। यहाँ हो जाएगा सी वन सी टू, ठीक है, हाँ, ये क्रेमर नियम का पहला पॉइंट बन गया। जब दो चर दिए हो, मतलब इक्वेशन का निकाय ऐसा माना जाए, तो इसका हल निकालने के दो सूत्र बन गए, x का मान डेल्टा वन बटे डेल्टा वाई का मान टू में आ जाएगा, और यहाँ पर delta delta one delta two ये होते हैं। और याद करने के लिए ट्रिक्स वाइज आप इस, इसको देख लो अच्छे से, ठीक है। इसी प्रकार से अगर तीन चर हो तो डेल्टा एक्स वाई के बाद में जेड भी आएगा, वहाँ पर डेल्टा थ्री और आएगा, ये है बस, ठीक है ना। ये इसका संक्षेप रूप में निरूपण हो गया है। अब अपने क्या करते हैं, अब अपने इसका रीज़न देखते हैं, इसको हम पूरा प्रूफ करेंगे कि वास्तव में डेल्टा वन बटे डेल्टा क्यों आता है, वाई का मान ऐसा क्यों आता है, इसकी हम थोड़ी बहुत जांच करते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं आगे प्रमाण की। देखिएगा हम आगे इसको प्रूफ कर सकते हैं, काफ़ी इजी काम है ये बहुत। अब प्रूफ के लिए क्या करना चाहिए, कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, बस सीधी सी आपको रिप्लेसमेंट विधि लगानी है, या लगा दो इसमें समान गुणांक विधि, वो कर सकते हैं आप। देखो अगर आप इक्वेशन नंबर एक और दो के माध्यम से x का और y का मान निकालना चाहते हो तो आपके पास में कई चांस हैं। या तो आप रिप्लेसमेंट विधि लगा सकते हो, है ना, आपस में चरों का आप इसमें रिप्लेसमेंट कर दो, उससे भी हो जाएगा, या समान गुणांक कर दो, आपकी इच्छा है। मैं इसमें कर रहा हूँ समान गुणांक। देखो अगर मैं इक्वेशन नंबर एक और दो से x का मान निकालना चाहूँ तो y को मुझे हटाना चाहिए इसमें से। तो y कब हटेगा, जब दोनों में ही y के गुणांक सेम कर दें और माइनस कर दें। ये कर सकते हैं ना आप। देखो आप कैसे करेंगे, अगर मैं इक्वेशन नंबर एक जो है ना उसको इक्वेशन नंबर दो वाले y के मल्टीपल से गुणा कर दूं, मतलब बी टू से गुणा कर दूं, और इक्वेशन नंबर दो को गुणा कर दूं इक्वेशन नंबर एक के y के मल्टीपल मतलब बी वन से, तो समान गुणांक हो गए दोनों के बी वन बी टू, वो कट जाएगा वो। ये काम करें इसमें, देखेंगे अच्छे से। हम इसमें क्या करेंगे कि इक्वेशन नंबर जो एक है उसे गुणा करेंगे बी टू से और फिर माइनस करेंगे इक्वेशन नंबर दो गुणा बी वन। देखते हैं क्या आता है। देखिएगा इक्वेशन नंबर एक गुणा बी टू करो आप तो ए वन बी टू हो गया ये, है ना, ये बनेगा A one B two X, फिर आगे प्लस का चिन्ह ही है, फिर बी वन बी टू हो जाएगा ये, फिर B one B two Y equal में सी वन बी टू पड़ा है ना, सी वन बी टू, फिर आपको करना है माइनस, मतलब कि नीचे लिखो इसको वापस, और इक्वेशन नंबर दो गुणा बी वन, तो ये हो जाएगा A one A two B one X, फिर प्लस का चिन्ह आगे है बी वन बी टू बराबर में है सी टू बी वन। एकदम सिंपल बात है। अब आपको पता है माइनस के लिए इसके चिन्ह चेंज कर लो तो इसमें माइनस माइनस माइनस, ये पूरा वाई वाला, यहाँ पर वाई भी होगा इसमें, ये पूरा वाई वाला पार्ट कट गया, और एक्स में क्या बचा इसमें देखिए आप, एक्स में गुणांक बच गया है A one B two minus में A two B one X बराबर में है C one B two minus में सी टू बी वन। ये सिंपल सी बात होगी मेरे हिसाब से तो। अब इसमें अगर आप देखें तो पक्षांतरण से x का मान निकाल लो, वो होगा C one B two minus में सी टू बी वन और बट्टा में है A one B two minus में ए टू बी वन।
और अगर आप थोड़ा बहुत दिमाग लगाएं, हालांकि इसका उत्तर ये भी सही है, पर हमें तो इस रूप में निकालना चाहिए ना, तो क्या करना चाहिए अब अगर आप देखें तो ये एकदम सिंपल सी बात है, बस x बराबर में आप इस पर विचार करो आप, ये एक सारणिक की तरह काम कर रहा है, C one B two minus C two B one, ये क्या इस प्रकार का सारणिक नहीं है क्या, C one C two B one B two. अब ये सोचना खुद पड़ेगा आपको ऐसा क्यों बन रहा है। देखो आप सी वन बी टू बन रहा है, माइनस में सी टू बी वन बन रहा है, ठीक है। अच्छा फिर बट्टा में है ना आपको लिखना है इसको भी एक नए सारणी के रूप में, तो लिख दो भाई ये ए वन बी टू, इसको मैं लिख रहा हूँ A one A two B one B two रूप में। अब ये बातें आपको आनी चाहिए अच्छे से कि हाँ ऐसा लिखना। अब ये लिखना कब सीख पाओगे, जब आप प्रैक्टिस बढ़िया करोगे तब। इसको आप पहले ही सोच लो कि हाँ ये सारणिक कौन सा है, ये सोचना आपको आना चाहिए। ये दोनों बातें इस रूप में लिख दी गई हैं और आपने इन, इसको नाम दिया था डेल्टा वन और डेल्टा का, तो लास्ट में कह सकते हैं कि इस प्रकार से x का ही मान आ गया है डेल्टा वन बट्टे डेल्टा, तो x के मान वाली बात तो सिद्ध हो ही चुकी है। ऐसी कर दो y का मान भी, बड़ा आसान काम है इसी प्रकार से, ठीक है ना। तथा अब y के मान के लिए क्या कर सकते हैं, <clears throat> x को हटाओ और x हटेगा x के गुणांक समान करने से, तो कर दो समान गुणांक। इसे गुणा करना है ए टू से, इस वाले मल्टीपल से, इसे गुणा करना है ए वन से, तो देख लेते हैं ना, इक्वेशन नंबर एक को तो गुणा किया जाएगा ए टू से, फिर माइनस में इक्वेशन नंबर जो दो है वो होगा गुणा ए वन से, और माइनस तो करना ही फिर, ठीक है ना। देख लो आप इक्वेशन नंबर एक गुणा ए टू तो बनेगा ये A one A two X, ठीक है, फिर ए टू से करने पर बनेगा ये A two B one Y बराबर में A two C one. Equation number एक नया रूप आ चुका है, इसे गुणा करना है ए वन से ना, तो बनेगा वापस A one A two X, फिर A one B two Y बराबर में ए वन सी टू, ठीक है। अब इसको घटा दीजिए आपस में तो सबके चिन्ह माइनस के हो जाएंगे। ये एक्स इस बार कट चुका है, इस बार बचेगा सिर्फ वाई ही, तो वाई के मल्टीपल्स कॉमन लो आप, ए टू बी वन माइनस में A one B two Y बराबर में यहाँ पर बचेगा A two C one minus में ए वन सी टू। और अगर आप विचार करते हैं तो y का मान जो है यहाँ पर आएगा ये A two C one minus में ए वन सी टू बट्टे में ए टू बी वन माइनस में ये ए वन बी टू। एकदम सिंपल सी बात है। अब इसको आप किस रूप में लिख पाओगे, यहाँ पर ये उल्टा हो रहा है भाई, एक काम करते हैं इसमें ऊपर और नीचे दोनों में से माइनस कॉमन लेते हैं ताकि सीधा हो जाए। अभी उल्टा हो रहा है रूप इसका, है ना। तो इसमें क्या इस इसमें इसको ऐसे लिख दें क्या हम, इसको उल्टा कर दो, ये ए वन सी टू फिर माइनस में ए टू सी वन, ये ठीक लिखना है। अच्छा फिर बट्टा में इसको उल्टा करने पर आएगा ये A one B two minus में ए टू बी वन। अब ये सही रूप में आ चुका है, ठीक है। अब देखो आप अब कह सकते हैं कि इसी y को ऐसा लिखना बिल्कुल सही है, जायज़ है। Y बराबर में इसको मैं लिख रहा हूँ, एक सारणिक है A one A two C one C two, A one A two C one C two और इसके बट्टे वाला सारणिक है वापिस वही A one A two B one B two. देख लो बोले जांच लो, बिल्कुल सही बात आ रही है। और आप जानते हैं कि इसको हमने एक नाम दिया था अपनी तरफ से, ये डेल्टा टू है और बट्टा में डेल्टा है, ठीक है। तो एसेंस पर ध्यान दो, इसकी सार बात पर ध्यान दो, डेल्टा वन डेल्टा टू और डेल्टा मत फंसो। वास्तव में इसका रीज़न ये है, और ये, ये तो नाम है, नाम कुछ और तो दे भले, नाम देने में क्या दिक्कत है। इसका रीज़न है ना वो आपको आना चाहिए कि वास्तव में किस रूप में ये बनाया गया है। तो ऐसे हमने सिद्ध कर दिया क्रैमर नियम का जो फर्स्ट पॉइंट या फिर फर्स्ट पार्ट जो दो चरों वाला, वो इस रूप में आ रहा है, बिल्कुल ठीक बात है ये, ठीक है। तो ये इसका एक क्रैमर नियम का एक यूज है। अगर दो चर दिए तो इसमें हमें ज़्यादा माथापच्ची नहीं करनी है, बस सिंपल काम, कितना सिंपल काम है ये। आपको तीन मान निकालने हैं, डेल्टा वन का, डेल्टा टू का, डेल्टा का, और बाद में सिंपल रूप में एक्स वाई का मान निकाल लो, कोई विधि नहीं है, सिंपल सी बात है बस, ठीक है ना। ऐसे ही करते हैं तीन चरों की बात और अब सिंपल होगा ये, ठीक है। इसको लिखो अच्छे से, उसके बाद बात करते हैं तीन नम-, तीन चरों की। अब तीन चरों के लिए हमें डेल्टा थ्री और भी मानना चाहिए, उसमें वो भी माना जाएगा, एक बार देख लें। तो अब हम बात करते हैं क्रैमर नियम का सेकंड पॉइंट या सेकंड पार्ट कह दो भले, जब तीन चर दिए हो, ठीक है ना, जब तीन चर दिए हो। अब यदि तीन चरों के अंतर्गत कोई समीकरण निकाय दे दिया जाए तो हल कैसे निकालते हैं, पहले तो मानना चाहिए इसमें, देखेंगे आप, माना समीकरण निकाय, हमें पहले समीकरण निकाय को अपने अनुकूल मानना होगा। तो माना समीकरण निकाय जो है वो ये है, ए वन एक्स फिर बी वन वाई प्लस में सी वन जेड, इस बार जेड भी आएगा तीन चरों के लिए, बराबर में हो जाएगा डी वन, है ना। इसी प्रकार आगे ए टू होगा, फिर C two Z equals to D two, और ए थ्री एक्स फिर बी थ्री वाई फिर C three Z equals to D three. आप जानते हैं कि तीन चरण के लिए तीन इक्वेशन होनी चाहिए, वही ठीक बात है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर कह सकते हैं कि तब इसका हल, मैं इसका हल पहले संक्षेप में लिखवा दूं, काफ़ी काम का है। तब इसका हल जो है वो ये होता है भाई, हल में x का मान क्या होगा देखिएगा, x होता है डेल्टा वन बटे डेल्टा, फिर x के बाद में मैं y की बात करता हूँ तो y होता है इसमें डेल्टा टू बटे में डेल्टा, और इसी प्रकार से z देखिएगा, ऐसे z जो होता है वो होता है डेल्टा थ्री बट्टे में डेल्टा। बस इस बार थ्री भी यूज हो रहा है डेल्टा के अंतर्गत, जहां पर आप खुद देख लो डेल्टा क्या होगा, डेल्टा तो वही है चरों के गुणांकों की मैट्रिक्स सारणी का, सॉरी, है ना। तो जहां आगे लिख रहा हूं मैं इसमें, जहां ये जो डेल्टा है ना, देखिएगा जहां जो डेल्टा है ये है चरों के गुणांकों का सारणिक रूप, तो लिख दो इसको A one B one C one, फिर ऐसे सी थ्री तक लिखना है सबको, तो बनेगा यहाँ पर ये A one B one C one, है ना, A two B two C two, ऐसे ही A three बी थ्री और सी थ्री, ये इसमें डेल्टा है। और डेल्टा के माध्यम से आपको delta one, delta two, delta three बनाने हैं तो बना देते हैं। तथा इसके बाद में मैं इसे बना रहा हूँ डेल्टा वन क्या होगा, देखिएगा डेल्टा वन का मतलब क्या होता है, वही बात वापस याद कर लीजिए। वन देखो आप, वन से, वन से क्या बात समझ में आई है कि डेल्टा में ही फर्स्ट कॉलम को इस मूल्य सदिश से रिप्लेस करना है बस। तो यहाँ पर A one A two A three नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा D one D two D three बस। तो लिख दो इसको डी वन है ना, फिर डी टू, फिर डी थ्री, और बाकी सेम डेल्टा ही बचेगा, तो बाकी वही है बी वन से बी थ्री तक और ऐसे सी वन से सी थ्री तक होगा। इसी प्रकार डेल्टा टू लिख सकते हैं ना, तो डेल्टा टू जो है वो होगा दूसरे स्तंभ को रिप्लेस करने से, तो फर्स्ट कॉलम तो वही होगा इसमें A one A two A three ही, यहाँ पर आएगा D one D two D three और यहाँ पर आएगा C one C two C three, और ऐसे ही होगा डेल्टा थ्री का मान भी। उसमें आप जानते हैं कि थर्ड कॉलम को इससे D one D two D three से रिप्लेस करना है, तो आगे आएगा वही A one A two A three, फिर B one B two B three, और यहाँ होगा D one D two D three. ठीक है, ऐसे इन तीनों के मान आ गए। और इसका प्रमाण आप खुद करेंगे, करना अच्छे से, इसका प्रमाण बड़ा इजी है। अगर आप देखें तो इन तीनों का हल कैसे होगा, इन तीनों का हल होगा वज्र गुणन से इजी पड़ेगा। बाकी आपकी इच्छा कैसे कर लो, करना जरूर है इसको। आपके पास में रिप्लेसमेंट विधि है या समान गुणांक करके दो के मान निकाल के तीसरे में रख दो भले ही, या मैं कहूँगा कि इन दो के द्वारा वज्र गुणन करके उसमें रखो मान, वो ईजी पड़ेगा इन सब की बजाय। ठीक है, तो ट्राई करना हो सके तो अच्छी बात है ही। तो हमने समीकरण निकाय का हल निकालने का फर्स्ट जो मेथड था क्रेमर नियम, उसको दो भाग में तोड़ करके सीखा है। अब इन दोनों भागों पर डिपेंडेंट कोई सवाल करते हैं और बाद में बात करते हैं अगले भाग की भी, अवयव सिद्धांत की। ठीक है, देखिएगा अब हम बात करेंगे क्रेमर नियम पर डिपेंडेंट कोई एक सवाल की। देखिएगा अब सवाल के माध्यम से आप देखेंगे कि सवाल जो है कितना जल्दी इसके द्वारा समीकरण निकाय का हल प्राप्त हो जाता है। आप देखेंगे इसको, इसमें कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं हम जो कि इसकी पूरी व्याख्या करता हो एक साथ ही। जैसे आप देख सकते हैं ये पेज नंबर 112, 112 पर एग्जाम्पल नंबर 14 है। हालांकि इसमें एग्जाम्पल नंबर 14 कर रखा है इसने आव्यूह सिद्धांत से, पर हम करेंगे इसको क्रेमर नियम के द्वारा, है ना, अलग से करेंगे इसको क्रेमर नियम में। देखिएगा एग्जाम्पल नंबर 14 करते हैं अभी। इसमें पहली बात तो दिया गया इक्वेशन निकाय इसमें तीन चरों वाला ही है ये, तो कह सकते हैं पहले तो प्रदत्त समीकरण निकाय।
जो समीकरण निकाय दे रखा है वो ये है टू एक्स माइनस वाई, ठीक है ना, फिर प्लस में three z equals to nine, फिर x plus y plus z equal six होगा और x minus y plus z equal to है। और हमें पूछा गया है कि इसका हल ज्ञात कीजिए। हालांकि किताब में तो इसका हल किया गया अवयव सिद्धांत वाले से, पर हम इसे करेंगे अलग रूप में, क्रेमर नियम से करेंगे, ठीक है। देखिए अब हल के लिए आपको पता है कि पहले हमें चार मान निकालने पड़ेंगे, डेल्टा से डेल्टा थ्री तक, और बाद में सिंपल बस मान रखना ही है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। देखिएगा पहले दिए गए समीकरण निकाय से डेल्टा वन से डेल्टा थ्री तक मान निकाल लेते हैं, या पहले डेल्टा का मान निकाल लेते पहले, ठीक है। तो कह सकते हैं कि समीकरण निकाय, समीकरण निकाय द्वारा सारणिकों के मान निकालने पर, सारणिकों के मान ज्ञात करने पर, या ज्ञात करते हैं ऐसा कह सकते हैं, तो उसमें चार मान है। पहले इसमें निकालते हैं डेल्टा का ही मान। डेल्टा होता है चरों के गुणांकों की सारणिक, तो लिख दो आप चर गुणांक, पहले इसमें दो हैं, है ना, फिर माइनस एक, फिर तीन होगा, दो माइनस एक तीन, यहाँ पर चर के मल्टीपल सेम एक एक एक, एक माइनस एक और एक है। चलो इसका मान निकाल लो। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से इसका प्रसार कर देते हैं ना, तो मैं मान लो इसका प्रसार कर रहा हूँ आर वन के अनुदिश, तो पहले दो के सापेक्ष प्रसार, तो दो और यहाँ पर होगा एक प्लस एक, फिर माइनस माइनस प्लस का चिन्ह है ना, फिर एक माइनस एक जीरो हो गया ये, फिर आता है वापस प्लस का चिन्ह और यहाँ पर होगा माइनस एक माइनस एक, तो माइनस एक मतलब माइनस के दो आ जाएंगे ये। इसका हल कर लो, ये होगा दो इंटू दो जो कि आगे बनेगा चार, फिर माइनस का है तीन इंटू दो जो कि छः है, और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लास्ट में कह सकते हैं डेल्टा बराबर ये है चार माइनस छः मतलब माइनस का दो, तो डेल्टा का मान इसमें माइनस का दो प्राप्त हुआ है, ठीक है। अब निकालते हैं डेल्टा वन से डेल्टा थ्री तक के मान, तथा डेल्टा वन, देखिएगा डेल्टा वन का मतलब होता है फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस कर दो इक्वल वन मानों से ही, तो फर्स्ट कॉलम बनेगा यहाँ पर नाइन सिक्स टू, बाकी सब सेम है यही है ना, माइनस वन वन और वापस minus one, three one one. चलो इसका निकालते हैं सारणिक क्या आएगा, तो प्रसार करते हैं आर वन के सापेक्ष, तो पहले नौ के सापेक्ष प्रसार कर लो आप, ये बनेगा एक प्लस एक दो, फिर माइनस का चिन्ह, लेकिन माइनस माइनस प्लस, और ब्रैकेट में देखिए छः और माइनस का दो होगा, है ना, छः माइनस का दो, ठीक है, और फिर प्लस का चिन्ह है ही, और यहाँ पर होगा माइनस का छः माइनस का दो वापिस, इसका मान निकाल लो आप, तो ये बनेगा नौ इंटू दो अट्ठारह, ये तो बन गया अट्ठारह, और ये जो है छः माइनस दो मतलब कि चार आ जाएंगे, और ये छः माइनस का छः माइनस का दो मतलब माइनस का आठ, और माइनस का आठ इंटू तीन माइनस के आ जाएंगे चौबीस। अब इसका मान देखो अट्ठारह और छः, अट्ठारह और चार बाईस, और माइनस के चौबीस मतलब माइनस का दो है यहाँ पर, तो डेल्टा वन का मान आ जाएगा माइनस का ही दो।
इसी प्रकार डेल्टा टू का मान निकाल लो, देखते हैं, तथा डेल्टा टू, डेल्टा टू में देखिएगा सेकंड कॉलम को बनाओ नाइन सिक्स टू, तो फर्स्ट कॉलम सेम है two one one nine six two, है ना, फिर थर्ड कॉलम यही होगा थ्री वन वन, इसका मान भी निकाल लो आप साथ में ही। तो देख पा रहे होंगे यहाँ से जो है पहले तो दो और ब्रैकेट में आएगा छः माइनस का दो मतलब कि चार, फिर माइनस का नौ है, ठीक है ना, फिर आएगा ये जीरो ही, यहाँ पर जीरो आ गया ये, फिर प्लस का तीन और यहाँ पर आ सकता है दो माइनस छः मतलब माइनस के चार। इसका हल निकाल लीजिए, ये बनेगा आठ और ये बनेगा माइनस के बारह, प्लस का आठ माइनस के बारह मतलब माइनस के चार बच गए हैं। तो डेल्टा टू का मान यहाँ से आपने प्राप्त कर लिया माइनस का चार, ठीक है। इसी प्रकार निकालते हैं डेल्टा थ्री का मान भी, तथा लास्ट काम है इसमें डेल्टा थ्री। तो डेल्टा थ्री के लिए इसमें आप जानते हैं कि नाइन सिक्स टू बनेगा थर्ड कॉलम, तो फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम वही होंगे two one one minus one one minus one और नाइन सिक्स टू, ठीक है। इसका हल कर लेते हैं प्रसार के माध्यम से। तो देखते हैं यहाँ पर टू है ही, ब्रैकेट में बनेगा टू प्लस सिक्स, है ना, फिर minus minus plus two minus six और फिर प्लस का चिन्ह है ही माइनस वन माइनस वन। इसका मान निकालो आप। आप देख रहे हैं कि टू प्लस सिक्स मतलब एट और ये हो जाएंगे यहाँ पर एट इंटू टू मतलब सिक्सटीन और ये माइनस का फोर है और माइनस के ये बन गए एटीन ही, ठीक है। तो कितने बच गए यहाँ से आप जानते हैं कि माइनस का अट्ठारह और चार बाईस और प्लस का सोलह है, तो इसको हल करने पर आप जानते हैं कि माइनस के जो हैं छः बच जाएंगे। क्यों? ये इसमें आ जाएगा डेल्टा थ्री का मान। अच्छा, अब देखिए इसमें हमने चार मान निकाल लिए, लास्ट में इसका हल लिख दो बस। लास्ट में कह सकते हैं कि अब इस समीकरण निकाय का हल, अब समीकरण निकाय का हल, और हल के अंतर्गत आपको सूत्र के द्वारा हल लिखना है बस। तो पहले इसमें x का मान जो कि होता है डेल्टा वन बटे डेल्टा, तो डेल्टा वन का मान माइनस का दो और डेल्टा का मान भी माइनस का दो, तो इसका मान आ गया प्लस का एक, ठीक है। Y का मान वो है डेल्टा टू बटे डेल्टा, डेल्टा टू का मान माइनस का चार है, है ना, माइनस का चार बटे माइनस का दो मतलब प्लस का दो आ जाएगा। और इसी प्रकार z होता है डेल्टा थ्री फिर बट्टा में डेल्टा, तो डेल्टा थ्री का मान माइनस का छः बट्टे माइनस का दो मतलब कि प्लस का तीन, तो इसके तीन मान आ गए एक दो तीन, ये इसका हल हो जाएगा, ठीक है। और ठीक है, इसी का हल इस रूप में आ रहा था, दोनों सेम ही हैं। तो ऐसे ही एक तरीका सीखा आपने, अगर क्रेमर नियम यूज़ करना हो तो बस आपको इन चार मान को निकालना आना चाहिए और बाद में सिंपल सी बात है बस। हालांकि हमने इसमें एक बहुत टाइम लगाया करने में, पर अगर आपकी स्पीड तेज़ हो इनका मान निकालने की तो काफ़ी ईजी पड़ता है सवाल ये, बजाय सीधा करने के, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमने क्रेमर नियम को अच्छे से सीखा है। अब आगे बात करते हैं दूसरे प्रकार आव्यूह सिद्धांत की। देखिएगा तो अब है इसके दूसरे प्रकार की बारी, आव्यूह सिद्धांत, जिसमें हम सारणिक के माध्यम से नहीं बल्कि मैट्रिक्स के माध्यम से ही उस समीकरण निकाय का हल ज्ञात कर लेते हैं। और इसके लिए जो तरीका है आप इसको देखें अच्छे से। इस तरीके के अंतर्गत हम सारणिकों का यूज़ कम करेंगे, मैट्रिक्स का यूज़ ज़्यादा करेंगे। देखो एक बार, तो हम बात कर रहे हैं दो नंबर आव्यूह सिद्धांत। दो नंबर इसमें है आव्यूह सिद्धांत, और इसमें आप जानते हैं आव्यूह के द्वारा ही हल निकाला जाता है। तो आव्यूह के द्वारा हल, ये इसमें इसका दूसरा और अंतिम प्रकार है। आप देखिए इसमें क्या करना चाहिए, सुनो पहले तो। जैसे अगर मैं बात करता हूँ थ्री क्रॉस थ्री की ही, मान लो कि इक्वेशन निकाय आपको दे रखा थ्री क्रॉस थ्री का, हम क्या, अब केवल सुन लो शॉर्ट में, हम करते क्या है, हम सबसे पहले उस समीकरण निकाय को तीन मैट्रिक्स में तोड़ते हैं, और वो तीन मैट्रिक्स कौन-कौन सी हैं, उनके नाम है ए, एक्स और बी। हम उस दिए गए समीकरण निकाय को ए, एक्स, बी इन तीन रूप में तोड़ देते हैं, और लास्ट में उसका रूप कैसा बनता है एक बार इसको एग्जाम्पल रूप में देख लें। जैसे मान लो इसमें इक्वेशन का निकाय ये है ए वन एक्स फिर बी वन वाई है ना, सी वन जेड बराबर में डी वन। इसी प्रकार से दूसरी इक्वेशन ऐसी दे रखी है मान लीजिए है ना, C two Z equals to D D two, और ऐसी मान लीजिए A one A three X है ना, बी थ्री वाई, फिर प्लस में है C three Z equals to D three, जो कि आप जानते हैं कि आपके सिलेबस का सबसे बड़ा जो कोटि का इक्वेशन है वो यही होता है, ती, ती, तीन कोटि का ही, आगे चार कोटि नहीं होगी। अब देखिए, अब अगर आप देखें तो इसी को ही, इसको ही हम ऐसा लिख पाएंगे आगे। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर बनेगा ये A one A two A three है ना, B one B two B three, यहाँ से C one C two C three, और गुणा में है चरों की मैट्रिक्स एक्स वाई जेड, बराबर में है मूल्य सदिश D one D two D three. अब ये जानबूझ के लिखा गया प्रकार है ये, अगर आप देखें तो बिल्कुल ठीक बात है, इसमें कोई, कोई गलत तो है नहीं। आप देख लो भले, ये मैट्रिक्स है थ्री क्रॉस थ्री का, ये मैट्रिक्स कितने कोटि का होगा, ये होगा थ्री क्रॉस वन का, ये है थ्री क्रॉस वन का ही। अगर आप देखें तो इन दोनों का गुणा संभव है बिल्कुल, क्योंकि दोनों में इसके स्तंभ इसकी पंक्ति बराबर गुणा होगा, और लास्ट में कोटि बचेगी, इनको इसको हटाओ इनको, तो पीछे बचेगा थ्री क्रॉस वन ही। तो आप देख लीजिए भले इनको गुणा करने के बाद में ये मैट्रिक्स बन रही है, बिल्कुल सेम बन रही है। इसको इसके ऊपर रखो तो पहली पंक्ति आ गई, इससे दूसरी, इससे तीसरी पंक्ति बन रही है, और इक्वल में तो आप जानते ही हैं सेम है ही। इसका मतलब इसको इस रूप में लिखना गलत नहीं है, सही है ही, और ये लिखना हमें यहाँ पर बहुत सहायता करेगा। उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद हम इस रूप में ही ये जो आप जानते हैं इसको हम एक नाम देते हैं कैपिटल ए, संकेत की बात कर रहा हूं मैं केवल, इसको मैं नाम दूंगा कैपिटल एक्स, बराबर में इसको नाम देते हैं कैपिटल बी, ये ए एक्स बी वास्तव में यही है, तीनों क्रमशः हैं, ये नाम दिया गया संकेत के रूप में। और लास्ट में कहते हैं कि यहाँ पर जो ए है ना, ए, ये ए क्या है, ये ए है, यहाँ पर मैं लिख भी दूँ, यहाँ पर कह सकते हैं जहाँ पर ये जो ए एक्स बी है, यहाँ पर जो ए है इसको बोलते हैं चरों के गुणांकों की मैट्रिक्स, ऐसा कह सकते हैं हम, चरों के गुणांकों की मैट्रिक्स, ठीक है ना। और इसी प्रकार से जो x है ना, x, x है चरों की मैट्रिक्स, ऐसा कह सकते हैं, है ना, चरों की मैट्रिक्स, क्योंकि x के, x को आपने लिखा है एक्स वाई जेड के लिए ही, तो यहाँ पर x खुद कौन है, चरों की मैट्रिक्स है। और यहाँ पर जो b है उसको बोलते हैं मूल्य सदिश, ठीक है ना, या मूल्य मान कह दो, कुछ भी कह दो, इक्वल वाला मान होता है ये, ठीक है। तो ये तीन, इन तीन संकेत में पहले मैट्रिक्स को तोड़ देते हैं और लास्ट में क्या करना है सुनिएगा, इसके बाद में आपको चाहिए एक्स वाई जेड का मान, है ना, और एक्स वाई जेड का मान निकालने के लिए यहाँ पर आपको एक्स का मान निकालना चाहिए। और यहाँ से एक्स का मान कैसे आएगा, जब आप एक्स बराबर में इस ए को इधर भेज देंगे तो ए इधर क्या बनेगा, ए इधर बनेगा ए इनवर्स, ए का व्युत्क्रम बन जाएगा ये, और आगे बी तो पढ़ाई है, और आपने ए इनवर्स का मान निकालना सीखा है अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं होगी, तो ए इनवर्स का मान निकालना पड़ेगा और इनटू में बी तो सेम रखना है ही, इनको गुणा किया जाएगा और इनका गुणा करने के बाद जो मान आएगा उस मान की इस एक्स से तुलना की जाएगी और तुलना से इन तीनों चरों के मान प्राप्त हो जाएंगे। ये तरीका है इसमें। और इसमें इक्वेशन नंबर इसको मान लेते हैं एक, ये इक्वेशन इस पूरी जो, ये जो पूरा मेथड इसका आधार ये इक्वेशन ही और कुछ नहीं है। इस इक्वेशन में आपको ए इनवर्स का मान निकालना है और बी से गुणा करना है, बस। ये सिंपल सी बात है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये, ठीक है। एक बार मैं दोबारा कह दूं, हमें दिए गए समीकरण निकाय को पहले इन तीन रूप में तोड़ना होगा, जिसमें चरों के गुणांकों की मैट्रिक्स, चरों की मैट्रिक्स और मूल्य सदिश अलग-अलग हो जाएंगे, और बाद में इनको मैं ए एक्स बी में संकेत रूप में नाम दूंगा, और लास्ट में एक्स का मान निकालने के लिए ए इनवर्स से इधर, इधर बी गुणा होगा, और इसको इक्वेशन नंबर एक, एक मानते हुए लास्ट में इन्हें गुणा करके ही हमें संगत रूप में एक्स वाई जेड के मान निकालने हैं। एक बात आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको ऐसे लिख दो एक्स बराबर में बी ए इनवर्स, ये लिखना सही नहीं है, क्योंकि वास्तव में इसमें आप जानते हैं कि मैट्रिक्स में जो है ना, मैट्रिक्स में गुणा में क्रम का विनिमय करने पर मान चेंज होता है। यहाँ पर आपने x, यहाँ पर आपने a जो है ना a, वो x के लेफ्ट साइड से रिप्लेस किया था, तो वो a इनवर्स b के लेफ्ट में आएगा, फिर राइट में नहीं जाएगा, ठीक है ना। हाँ, ऐसा करना होगा इसमें, इसका आप ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं इसमें कोई सवाल की, इसमें इतनी विधि है बस, इसके सवाल की बात कर लेते हैं। सवाल में काफ़ी कुछ आपको इसका एक प्रैक्टिकल फॉर्म देखने को मिलेगा, देखिएगा। इसमें कोई भी सवाल कर लेते हैं जो इसमें ठीक पड़े इसको समझने के लिए।
जैसे अपने वही कर लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर चौदह ही कर लेते हैं ताकि दो प्रकार से उसको आप समझ पाओ। ये देख लो एग्जाम्पल नंबर चौदह देख लो। इसमें एग्जाम्पल नंबर चौदह में जो इक्वेशन का निकाय दिया गया था उसको मैं दोबारा लिख दूं पहले तो, है ना। प्रदत्त समीकरण निकाय जो है वो ये था, इसमें two x minus y, two x minus y, फिर प्लस में थ्री जेड इक्वल नाइन। उसके बाद में सेकेंड इक्वेशन है x plus y plus z equals to six, ठीक है ना। और आगे है x minus y plus z equal to. और आपसे पूछा गया है कि इसका हल क्या होगा। चलो बड़ा आसान काम है ये तो। अगर आप देखें तो पहले मैं इसको मानूंगा इक्वेशन स्टार है समीकरण निकाय कोई, और बाद में इसको हम तोड़ेंगे उस तीन भाग में। देखते हैं, अगर आप देखें तो इसको मैं ऐसे तोड़ के लिख सकता हूँ, यहाँ से दो है ना, फिर माइनस एक तीन एक एक एक, फिर एक माइनस एक और एक वापस। ये चरों के मल्टीपल्स आ चुके हैं, है ना। और आगे आएंगे एक्स वाई जेड, ये तीन चर आ गए हैं। बराबर में मूल्य सदिश लिख लो, सेम ही नाइन सिक्स टू पड़ा है, ठीक है। अच्छा, अब हमें इसको ऐसा लिख देना चाहिए संक्षेप में, ए एक्स बराबर में बी। अब आप खुद समझ लो कि आपने ए किसको लिखा है, एक्स कौन लिख कौन है, इसमें बी कौन है, ठीक है। और लास्ट में जो है एक्स बराबर में बनेगा A inverse into B, equation number एक मान लो। और अब हमें इक्वेशन नंबर जो एक है इस ही को हल करना है बस, और इसका हल होगा ए इनवर्स का मान आने के बाद। तो अब हमें इस इक्वेशन नंबर एक को प्राप्त करने के बाद में ए इनवर्स का मान निकालना, जो कि इस ए से ही आएगा। आप खुद समझ लो कि इसमें ए कौन है और बी कौन है, एक्स कौन है, वो खुद समझना है आपको, लिखना नहीं है अलग से कि ए ये है, वो सब उसको छोड़ दो भले, ठीक है। अब देखिएगा, अब हमें ए इनवर्स के लिए पहले आप जानते हैं कि ए का सारणिक निकालना पड़ेगा, देखना है कि उसका मान जीरो तो नहीं आ रहा है, और बाद में निकालना एडजॉइंट ऑफ ए भी। चलो करते हैं वो काम। अब ए इनवर्स के लिए ही सारणिक ऑफ ए निकाल लीजिए, वो आएगा, मैं इसका मान लो प्रसार कर रहा हूँ इसमें आर वन के सापेक्ष, है ना, तो दो और ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं एक और एक, वापिस दो हो जाएंगे, ठीक है। फिर माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा आगे, और यहाँ पर जो है जीरो आ रहा है तो इंटू में जीरो ही है, फिर प्लस में आगे है थ्री, ठीक है ना, और यहाँ पर है माइनस वन और अगेन माइनस वन, तो माइनस वन माइनस वन, ये है प्लस का फोर, ये माइनस का सिक्स, तो माइनस का टू बच गया, तो सारणिक ऑफ ए का मान आ जाएगा माइनस टू, जो कि आप जानते हैं जीरो तो नहीं है, इसका मतलब इसमें ए इनवर्स का मान आ सकता है, ये अभी व्युत्क्रमणीय होगा ये, ठीक है। तथा अब निकालते हैं एडजॉइंट ऑफ ए, आगे देखिएगा ए डी जे ए, इसका मान बड़ा आसान है। उस परफॉर्मा में आपको पता है कि पहले तो ऊपर टी लगाना होता है ना, फिर लिखना है यहाँ पर स्थानीय चिन्ह भी, तो प्लस का माइनस का प्लस का, फिर माइनस प्लस माइनस, फिर प्लस माइनस प्लस। अब लिखने हैं इनके उपसारणिकों के मान। तो पहले यहाँ पर देखो, यहाँ पर था दो और दो का इसमें होगा उपसारणिक वापस दो ही, यहाँ पर दो आ जाएगा।
फिर इसका होगा अपसारणिक, देख लो आप जीरो हो जाएगा, और आगे वाले का होगा इसमें अपसारणिक माइनस का दो, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का दो, जो कि यहाँ से आपने सेम ही लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं थी। अब इसका निकालो क्या होगा अपसारणिक, इसमें एक है ना, इसमें एक का होगा, एक की पंक्ति स्तंभ छुपाए तो पीछे बच गया माइनस का एक, और माइनस माइनस प्लस का तीन, मतलब प्लस का दो बच जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर इसका होगा दो माइनस तीन, मतलब माइनस का एक, ये माइनस का एक है, और यहाँ पर इसका हो जाएगा माइनस दो प्लस एक, मतलब कि माइनस का एक है। लास्ट में देखते हैं माइनस एक माइनस तीन, मतलब माइनस का चार आ जाएगा। फिर यहाँ से आ सकता है दो माइनस तीन, मतलब माइनस का एक, और इसका आ सकता है लास्ट में दो और एक तीन, तो माइनस एक और इसका आ जाएगा तीन ही, ठीक है। ऐसे इसके एडजॉइंट ऑफ ए का मान निकाला जा सकता है। और लास्ट में आप देख पा रहे हैं कि इसमें एडजॉइंट ऑफ ए जो है, इसको मैं यहाँ लिख रहा हूँ आगे, इसमें ट्रांसपोज करने से प्राप्त होगा, तो कर दो ट्रांसपोज साथ में, तो बनेगा इसमें प्रथम पंक्ति बनेगी प्रथम स्तंभ, तो दो जीरो माइनस का दो, फिर माइनस दो माइनस एक और प्लस का एक, ठीक है ना, फिर माइनस का चार एक और तीन है। ये इसमें एडजॉइंट ऑफ ए का अभिष्ट मान आ चुका है। तो लास्ट में कह सकते हैं कि अब हमें ए इनवर्स का मान चाहिए ना, तो कह सकते हैं कि चूंकि ए इनवर्स बराबर में सूत्र होता है इसका ए डी जे ए है ना, फिर बट्टा में ए का सारणिक, तो यहाँ पर इनके मान रखिएगा। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि ए इनवर्स बराबर में क्या आएगा, पहले तो बट्टा में एडजॉइंट ऑफ बट्टा में सारणिक ऑफ ए है, मतलब कि एक बट्टा माइनस दो से गुणा होगा ये सारणिक, ऐसा कह सकते हैं हम। तो ये होगा इसमें माइनस का एक बट्टा दो और गुणा में ये सेम मान आएगा, यही दो माइनस दो है ना, फिर माइनस का चार, जीरो माइनस एक एक, फिर माइनस का दो एक और तीन, ऐसे हो सकता है ये, इसमें कोई दिक्कत थोड़ी होगी। अब हमें करना क्या है, अब हमें बी का तो मान पता ही है, अब इस ए इनवर्स के मान को यहाँ पर रिप्लेस करना है और इसका मान निकालना है बस। इक्वेशन नंबर दो मान लो भले ही। आगे हम कह सकते हैं कि इक्वेशन नंबर एक व दो से, इक्वेशन नंबर एक और दो से इसके मान को रिप्लेस करके इसका मान प्राप्त करो बस। तो x जो है ना, x यहाँ पर x तो चल रहा है वो सेम है ही, बराबर में देखिएगा ए इनवर्स का मान ये है माइनस का एक बट्टा दो और आगे एडजॉइंट ऑफ ए वाला सेम मान है, ये दो ज़ीरो माइनस का दो है ना, फिर माइनस का दो माइनस एक एक और माइनस चार एक तीन है। अब इससे हमें गुणा करना है बी को, जो कि ये है नाइन सिक्स टू, तो मल्टीप्लाई बाई ये nine six two this matrix. अब गुणा कर दीजिए आप, देखेंगे तो माइनस का एक बट्टा दो है और इसे गुणा करना है पंक्ति से स्तंभ ना, तो पंक्ति उठा करके स्तंभ पर रख दो बस। तो ये नौ तो गुणा होगा दो से, मतलब अठारह बन गया ये, फिर माइनस का हो जाएगा बारह और माइनस का हो जाएगा आठ, ठीक बात है, है ना। फिर इसके गुणा इससे, तो यहाँ पर जीरो हो रहा है, माइनस का छः और प्लस का दो, इसको गुणा करें ये बनेगा वापस माइनस के अट्ठारह प्लस का छः और प्लस का वापस छः है। इसको हल करने पर आप जानते ही होंगे ये बनेगा माइनस एक बट्टा दो और यहाँ पर क्या बच जाएगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना अट्ठारह तो प्लस का है और बारह और आठ ये दोनों माइनस के, तो माइनस के बीस अठारह प्लस का, मतलब कि माइनस का दो बच जाएगा, ऐसा बच रहा है, है ना। यहाँ पर बच जाएगा माइनस का चार और यहाँ बच जाएगा माइनस का ही छः। और अगर आप देखें तो माइनस एक बट्टा दो से ये ये मैट्रिक्स तो है ना, तो मैट्रिक्स का प्रत्येक एलिमेंट इस माइनस का एक बट्टा दो से गुणा होगा, तो गुणा होते ये सब आधे हो जाएंगे, इसमें चिन्ह हो जाएंगे सबके प्लस के, तो ये बनेगा यहाँ पर एक दो तीन। और यहाँ चल रहा था एक्स क्या, अब लास्ट में आप जानते हैं कि एक्स आपने माना था इस चरों की मैट्रिक्स को ही, तो लास्ट में कह सकते हैं कि चरों की मैट्रिक्स जो एक्स है वो थी एक्स वाई जेड, और बराबर में इसका मान आ गया है एक दो तीन। और आप जानते हैं कि बीच में समानता का चिन्ह है और दोनों मैट्रिक्स नहीं है, मैट्रिक्स तो इसमें आप जानते हैं कि दो मैट्रिक्स समान केवल तब होती है जब उसमें दो बात हो, पहली बात तो उसकी कोटि समान हो और दूसरी बात उसकी संगत एलिमेंट भी समान हो। तो यहाँ पर कोटि दोनों की सेम है, three cross one three cross one है। इसका मतलब क्या हुआ कि x का मान एक होगा, y का मान दो और z का मान तीन होगा। तो लास्ट में कह सकते हैं कि अतः है इसका जो हल है वो यही है, x बराबर एक, y बराबर दो और z बराबर इसमें तीन आ चुका है। और यही हल आपने वहाँ पर किया था, सेम बात है, ठीक है ना। इसका मतलब समझ लो कि इसमें मुख्य बात है ए इनवर्स का मान निकालना आना चाहिए और उसको गुणा करना है बस बी से, और मानने वाला तरीका आप समझ रहे हैं कैसे माना जाता है, ठीक है। तो ये एक तरीका है और इस प्रकार से आपने समीकरण निकाय को, रैखिक वाली समीकरण निकाय को हल निकाल हल करने के दो तरीके सीख लिए हैं। क्रेमर का नियम जिसमें केवल सारणी का काम होता है, और दूसरा है अवयव सिद्धांत जिसमें अधिकतम बार आपको मैट्रिक्स में ही सवाल करना है, बस एक यहाँ पर आपको सारणिक का मान निकालना पड़ेगा, बाकी कहीं पर भी सारणिक नहीं है, हमेशा मैट्रिक्स का ही काम पड़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने प्रश्नावली 5.2 इसकी थ्योरी को पूरा कर लिया है। अब हम अगले वाले लेक्चर में प्रश्नावली 5.2 के सवाल करेंगे, और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको कुछ सवाल आते हैं तो खुद भी ट्राई करें, और एग्जाम्पल्स तो सब करने ही कर रहे होंगे आप मेरे हिसाब से, एग्जाम्पल खुद करने हैं सभी, नहीं हो तो पूछ लेना, करवा दिए जाएंगे लेक्चर्स टाइम में, लेकिन एग्जाम्पल छोड़ना नहीं, एग्जाम्पल बहुत काम के हैं बोर्ड एग्जाम के हिसाब से, ठीक है। तो बाकी करते हैं हम अगले भाग में, अभी के लिए इतना पर्याप्त है।